Hello frnd, kaise ho aap sab log। Friend, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि pf में अपना पूरा total balance kaise pata kare, वो भी Miss Call और मैसेज करके। इसलिए फ्रेंड video को बिल्कुल भी स्किप ना करें और video को एंड तक जरूर देखें, क्योंकि यह video आपके लिए आगे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होने वाली है। फ्रेंड, आप सबको पता ही है कि हम जब भी अपना बैलेंस चेक करने की सोचते हैं तो मेंबर पासबुक की साइड में कोई ना कोई प्रॉब्लम आ जाती है, या तो कोई टेक्निकल एरर होता है या फिर और कोई प्रॉब्लम की वजह से साइट नहीं चल पाती है, जिस कारण हम अपना बैलेंस चेक नहीं कर पाते हैं और सोचते हैं कि अपना पूरा बैलेंस कैसे पता करें, वो भी Miss Call और मैसेज करके। तो फ्रेंड, इसके लिए ईपीएफओ ने अपने पोर्टल पर Miss Call और मैसेज के लिए नंबर अपडेट कर रखे हैं, जिससे मेंबर कभी भी अपना बैलेंस Miss Call और मैसेज करके पता कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब मैं आपको बताता हूँ कि वो कौन से नंबर है और कैसे पता करें अपना पूरा total balance. फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की video देखने को मिलती रहे और उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। फ्रेंड, ये देखिए pf की एक नोटिफिकेशन हमारे सामने है, इसको आप गूगल पर सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं pf miss call number type करके। उसके बाद आपको ये वाली नोटिफिकेशन दिखाई देगी। फ्रेंड, इसमें देखिए आपको एक मोबाइल नंबर दिखाई देगा। इस नंबर पर आप कभी भी Miss Call करके अपना pf का सारा बैलेंस पता कर सकते हैं। इसके लिए आपका मोबाइल नंबर आपके नंबर से एक्टिवेट होना चाहिए। उसके बाद केवाईसी में bank account number, Aadhaar number या फिर पैन नंबर, इन तीनों में से कोई भी एक आपकी केवाईसी में अपडेट होना चाहिए। फिर आपको अपने रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से दो या तीन बार इस नंबर पर कंटिन्यू Miss Call करनी है। Miss Call करने के बाद ईपीएफओ की तरफ से आपको एक मैसेज रिसीव होगा, जिसमें आपका टोटल pf balance कितना है उसकी सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फ्रेंड, उसके बाद एक नंबर और आता है, वो है लैंडलाइन नंबर। इसके लिए आपका मोबाइल नंबर pf से लिंक होना चाहिए, जब भी आप अपना बैलेंस पता कर पाएंगे। इस नंबर पर Miss Call करने के लिए अगर आपकी केवाईसी ना हो और कितना भी पुराना pf अकाउंट हो या आपका pf अकाउंट बंद हो, जब भी आप इस नंबर पर Miss Call करके अपना बैलेंस पता कर सकते हैं।
तो फ्रेंड, आपको इस नंबर पर दो या तीन बार कंटिन्यू Miss Call करनी है। उसके बाद ईपीएफओ की तरफ से आपको एक मैसेज रिसीव होगा जिसमें आपका टोटल pf balance कितना है उसकी सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। फ्रेंड, ये तो हो गए Miss Call नंबर। अब मैं आपको बताता हूँ मैसेज वाला तरीका कि मैसेज करके कैसे pf balance पता करें। फ्रेंड, ये देखिए एक और नोटिफिकेशन हमारे सामने है, इसको भी आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं पीएफ मैसेज नंबर टाइप करके। उसके बाद आपको ये वाली नोटिफिकेशन दिखाई देगी। फ्रेंड, मैसेज करने के लिए आपका यूएन नंबर ईपीएफओ के साथ रजिस्टर होना चाहिए। फ्रेंड, यहाँ पर देखिए आपको इसमें एक मोबाइल नंबर दिखाई देगा। मैसेज करने के लिए आपको टेक्स्ट में टाइप करना पड़ेगा E P F O H O. उसके बाद आपको यूएन नंबर और यूएन नंबर के आगे भाषा के शुरू के तीन अक्षर टाइप करने हैं। जैसे अगर आपको हिंदी में जानना है तो हिंदी में जानने के लिए एच आई एन और इंग्लिश में जानने के लिए ई एन जी। इसके अलावा अगर आप और कोई भाषा में भी चेक करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर नीचे दस भाषा नज़र आएगी। इसमें से आप किसी भी भाषा में चेक कर सकते हैं, लेकिन आपको शुरू के तीन अक्षर ही टाइप करने पड़ेंगे। उसके बाद आपको ऐसे टाइप करके इस नंबर पर मैसेज करना पड़ेगा। मैसेज करने के बाद आपको पीएफ से एक मैसेज रिसीव होगा, जैसे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सेम ऐसे ही आपके नंबर पर भी मैसेज आएगा, जिसमें आपका टोटल pf balance कितना है वो सारा आपको पता चल जाएगा। फ्रेंड, मैसेज आपको तीन चार बार कंटिन्यू करना है। मैसेज में कभी तो मैसेज जल्दी आ जाता है और कभी लेट आता है। अगर मैसेज में टाइम लगे तो आप Miss Call कर सकते हैं, इसमें जल्दी से मैसेज आ जाता है। तो फ्रेंड, ये तीन तरीके थे जिससे आप कभी भी अपना बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आई होप कि आप सारी जानकारी अच्छे से समझ गए होंगे। और फ्रेंड, अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या फिर मुझे mail भी कर सकते हैं। मेरी mail आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी।